Hello friends, welcome back to my channel. आज हम सब जानेंगे क्या सच में Pregnancy में पपीता खाना महंगा पड़ सकता है, Pregnancy में papita khana chaiye या नहीं, आइए जानते हैं। बहुत बार papita Pregnancy में खाने के लिए मना किया जाता है, उसको लेकर बहुत सारी शंकाएं Pregnancy में रहती है। तो आइए हम जानेंगे क्या papita खाना Pregnancy में सही है या नहीं। देखा जाए तो हम ये पपीता को दो टाइप में डिवाइड करेंगे। एक Raw papaya यानी कच्चा पपीता जो अपरिपक्व रहता है, रॉ रहता है, यानी कि उस पपीते का जो बाहरी आवरण है हरा रहता है, कच्चा रहता है। और दूसरा Ripe papaya, पका पपीता, यानी कि पपीता का बाहरी आवरण जो होता है पीला रहता है, ये पका हुआ पपीता रहता है। तो आइए जानेंगे इन दो टाइप के पपीते में क्या डिफरेंस रहता है, जिसको लेकर शंकाएं और गलत धारणाएं रहती हैं। आज की वीडियो में बात करेंगे कि पपीते का सेवन करने से Pregnancy में miscarriage की संभावना कितनी होती है, यानी कि अगर जो लेडीज़ पपीता खा रही हैं Pregnancy के दौरान उससे उसकी miscarriage की संभावना क्या सच में होती है या फिर ये मिथ है। किस तरह के पपीता खाने से जो है miscarriage की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि महिलाएं इस डर से पपीता खाती ही नहीं है कि उनका miscarriage हो जाएगा। तो पूरे एंड तक ज़रूर देखें वीडियो को, ये जानने के लिए कि ये इस बात में कितनी सच्चाई है, ये हम जानेंगे इस वीडियो में। तो अंत तक ज़रूर जुड़े रहें ताकि आपको पूरी जानकारी इस वीडियो से मिले और जो भी डाउट थे आपके मन में वो भी क्लियर हो सके। तो देखिए क्या होता है कि कच्चा पपीता खाने से miscarriage ज़रूर होता है, आपको बिल्कुल होगा miscarriage, पर हंड्रेड परसेंट ये हम नहीं कहेंगे कि miscarriage होगा ही होगा। पर हाँ, जो कच्चा पपीता है उसको खाने से miscarriage की संभावना बढ़ जाती है, क्योंकि जो कच्चा पपीता होता है उसमें ऐसे तत्व होते हैं जिससे कि लैटेक्स और पैपिन बोलते हैं, ये तत्व पाए जाते हैं कच्चा पपीता में। ये तत्व कच्चा पपीता में पाया जाता है। इससे miscarriage की जो मेडिसिन होती है, एबॉर्शन करने की जो मेडिसिन होती है वो बनाई जाती है। तो कच्चे पपीते में और इसके बीज में जो है ऐसे तत्व होते हैं जो कि आपका miscarriage करा सकते हैं। तो कच्चे पपीते से बिल्कुल बचना है आपको पूरे नौ महीने तक। जी हाँ, आपने सही सुना, आपको पूरे नौ महीने तक कच्चा पपीता से बचना है। शुरुआत से लेकर लास्ट तक आपको कच्चा पपीता से बचना है। अब बात कर लेते हैं पके पपीते की। तो पका पपीता आप बिना किसी टेंशन के खा सकते हैं, कोई भी इसके नुकसान आपको नहीं होगा, ना ही miscarriage की संभावनाएं रहती हैं या फिर कोई और प्रॉब्लम आपको नहीं होगा Pregnancy के दौरान। जबकि पपीते में काफ़ी अच्छे गुण होते हैं, अच्छे डाइजेशन का ही काम करता है। Pregnancy में हमारा डाइजेस्टिव सिस्टम काफ़ी स्लो हो जाता है, काफ़ी देर से चीज़ें पचती है, तो डाइजेशन का काम ये काफ़ी फास्ट कर देता है और काफ़ी सही से हमने जो खाया होता है वो जल्दी डाइजेस्ट हो जाता है और फ्लूइड की मात्रा भी अच्छी खासी इसमें होती है, तो आपको कॉन्स्टिपेशन नहीं होने देगी Pregnancy में। तो बेशक आप खा सकते हैं पका पपीता, पके पपीते में बहुत अच्छे मात्रा में विटामिन्स होते हैं तो काफ़ी फ़ायदेमंद होता है और आपके और आपके बच्चे के लिए भी कोई भी नुकसान इससे नहीं होगा। कई लोगों से आपने सुना होगा कि पके पपीते से भी miscarriage होता है या कोई भी पपीता नहीं खाना चाहिए, pregnancy में पका हुआ भी नहीं खाना चाहिए, तो ये गलत है, सिर्फ मिथ है। पका हुआ पपीता आप खा सकते हैं pregnancy में बिना किसी टेंशन के। कच्चा पपीता को आप अवॉइड करें, कच्चा पपीता को आप नहीं खाएं। आप पका हुआ पपीता आप खा सकते हैं बिना किसी टेंशन के, बेझिझक खा सकते हैं। और जो कच्चा पपीता है वो नहीं खाना है, पूरे नौ महीना अवॉइड करना है। कच्चा पपीता आपको बिल्कुल भी नहीं खाना है। तो I hope ये छोटी सी वीडियो से आपके डाउट क्लियर हो गए होंगे। लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब जरूर कर ले। धन्यवाद।